मेश अधिक भावुकता आपको अस्वस्थ बना सकती है ऐसा गणेश जी कहते हैं शारिरिक स्वास्थ पर भी इसका नकारात्म का असर पड़ सकता है नए कारे का प्रारंभ आज न करियेगा साथ में वानी और वर्तन पर संयम बरतियेगा खान पान में ध्यान रखियेगा मिथुन आज आनन्द प्रमोद में अपने आपको भुला देने का दिन है ऐसा गणेश जी कहते हैं मनुरंजन प्रविर्ती में आप खोए से रहेंगे मित्रों के साथ प्रवास प्रयटन का आयोजन होगा धन के खर्च में वृध्धी होगी करक प्रमों से शारिरिक कष्ट हो सकता है लेकिन मध्यान के बाद परिवार में आनन्द और उल्लास में वातावरन रहेगा कन्या गणेश जी का कहना है कि आज शारिरिक स्फूर्ती तथा मानसिक उल्लासित और चेतना शक्ति का आप में अभावसा रहेगा सामाजिक रूप से अपमान ना हो इसका ध्यान रखिएगा धन हानी होने की संभावना है प्रोध परसंयम रखिएगा तुला नए कारे का शुभारंब करने के लिए आज का दिन अच्छा है लिए व्यक्ति के साथ हुई भेट आनंद दाई रहेगी भाग्य बृधी होगी सामाजिक रूप से मान सम्मान प्राप्त होगा परंतो मध्यान के बाद आपके मन पर उदासी चाई रहेगी विरिष्चिक निर्धारित कारे संपन न होने के कारण हताशा का अनुभव होगा किसी भी महत्वपुर्ण कारे अत्वा उसके विशे में निर्णय न लेने की गणेश जी की सलाह है पारिवारिक बातावरण में कलेश की मात्रा अधिक रहेगी धनू आज का दिन आपके लिए शुब फलदाई है ऐसा गणेश जी कहते हैं कारे सिध्धी और लक्ष्मी प्राप्ती दोनों की आज प्राप्ती होगी शारिरिक और मानसिक रूप से आप उत्साही तथा प्रफुलित रहेंगे इसलिए प्रतिक कारे करने में आपको उत्साह रह जाए मन में व्यग्रता रहेगी इसलिए अध्यात्मिक्ता का आश्रे लेने से मन शान्त होगा मध्यान के बाद स्फूर्ती और उल्लास का अनभव करेंगे कुम्ब आज का दिन सब तरह से लाभप्रद है ऐसा गणेश जी कहते हैं सामाजिक शेत्र में आप अधिक सक्रिय रहेंगे और उसके फलस्वरूप मान प्रतिष्ठा में भी विर्धी होगी विवाहुत्रुकों को अनुकूल जीवन साथी मिलने से दिन के आनंद में भी अभिविर्धी होगी आज का दिन सब प्रकार से आपके लिए लाभदाई है ऐसा गणेश जी कहते हैं किसी परोपकार का कारे आपके द्वारा होगा व्यापार में उचित आयोजन के द्वारा व्यापार भिर्धी कर सकेंगे उच्च अधिकारी गण आपके कारे की प्रशंसा आनंद पुर्वक करेंगे